मैं अपने खेतों में घास काट रही थी, वहां राम सिंग आये, तो उन्होंने मिरसा जोर जबस्ति करने की कोशिश की, और मैं चिलाई चिखी, तो मेरे हस्बंड और मेरी देवरानी आये वहां पे, तो उसने भागने की कोशिश की, तो भागने की कोशिश की तो उसने मुझ बरोटी वाला पुलिस थाना के अंतरगत एक महिला ने अपने ही गाव के रहने वाले एक व्यक्ति पर रेप की कोशिश वह जानलेवा हमले का गंबीर आरोप लगाया है। पीरित महिला का कहना है कि जब वो अपने खेत में घास कातने के लिए गई थी तो वही पर आरोपी आया और उसने उसके साथ पहले रेप की कोशिश की और जब उसने इसका विरोध किया तो आरोपी व्यक्ति ने उसे धमकाया और जब वो वहां से भागने लगी तो उसके कार की आवाद सुनकर उसके घर वाले वह अन्य गाम वाले मौके पर पहुँच गए और उसके बाद आरोपी मौके से फरार हो गया और पीरित महिला को इलाज के लिए नालागर की सिविल अस्पताल लाया गया जहां पर अब पीरिता का इलाज करवाया जा रहा है और पीरि मेरे पास चार वज़े के आस पास आया सर, नोंने जब कि मैंने उनको बताया कि इसका पूरा परिवार उहां पहाँ तो इसने सर, मेरे को पुलिस वाढन बोला कि तेरी कंप्लेंट नहीं है, तो उन्हों नहीं कहाँ भी जब आपको बुलाएंगे तो आपको अपनी complaint वहां से तरजी करवाँगे मैं भी पुलिस धाना में जाओंगा ब्रोट्टिवाडा में अपनी complaint करवाँगा कि इतने बंदे थे इनके 5-6 बंदों ने हमारे साथ मार पिट की और जो राम सिंगा उसने सर मेरी मीसिजिक के साथ जोर जबरदस्ती ब्लाद कार करने की कोशिस की उसने है यह मैं बोना चाता हूँ और मेरे परसासन से यह रिक्वेस्ट है कि इसको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए यह बंदा यह बात बोलता है कि मेरे निच्चे से लेके उपर तक पहुंच है वकिते मेरे को किसी का डर्नी ये बंदा ये बास बोलता सुर। और पैसी का ये ज्यादा वो दिखाता हैे अ, हमारे को मेरे पास पैसा है। इसका नाम स्ट गाम सिंग है ये सननु औप सिरी राम érence किसन और गाउं खाली करेजे वाड़ा